एक गांव में रमेश नाम का एक व्यक्ति रहता था। उसका इकलौता बेटा हर्ष था। रमेश की इच्छा थी कि उसका बेटा फॉरेन में पढ़ लिख कर आदमी बने, लेकिन हर्ष बिल्कुल भी पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगाता था। एक दिन जब रमेश ऑफिस से घर आया तो हर्ष ने कहा, पिताजी मैं आप ही का इंतजार कर रहा था। मैंने खास करके आपके लिए पकौड़े बनाए हैं, गरम है। पिताजी समझ गए कि कोई बात है और हर्ष पिताजी को पकौड़े देते हुए कहता है, पिताजी खा लीजिए, पकौड़े गर्म हैं। रमेश ने अपनी पत्नी के तरफ देखते हुए कहा, क्या बात है, आज रिजल्ट आई है क्या? रीता कुछ कहती उससे पहले ही हर्ष ने कहा, वाह पिताजी, आपने तुरंत पकड़ लिया। और रिपोर्ट कार्ड देते हुए कहा, लीजिए पिताजी, इस पर दस्तखत कर दीजिए। पिताजी ने रिपोर्ट कार्ड देखे तो बोले, वाह बेटा, इतना कम नंबर लाए हो। और हर्ष के कान पकड़ते हुए कहते हैं, एक मेरा दोस्त हरी है, उसका बेटा देखो, वो हर सब्जेक्ट में अस्सी प्रतिशत मार्क्स लाता है। सब लोग जानेंगे तो मेरी क्या इज्जत रह जाएगी। ये बात नहीं कि तुम होशियार नहीं हो। हर्ष अब बड़ा हो गया, लेकिन हर्ष अभी भी पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगाता और नंबर कम लाता। उसके कम नंबर लाने से उसके पिताजी बहुत परेशान होकर उसे नेपाल भेज दिया। जब हर्ष दो साल बाद नेपाल से घर आया तो उसके माता पिता उसे देखकर बहुत खुश हुए। कुछ दिन बीत गए। जब हर्ष नेपाल नहीं जाने लगा तो रमेश ने हिम्मत करके अपने बेटे से पूछा, क्यों बेटा हर्ष, दफ्तर नहीं जाना है क्या? छुट्टी ले रखी है? तो हर्ष ने कहा, नहीं पिताजी, मैं दफ्तर में छोड़ दिया हूँ, मैं यहीं रहकर कोई बिजनेस करूँगा। तो उसके पिताजी ने कहा, क्यों बेटा, कोई बड़ा बिजनेस करने वाले हो? तो हर्ष ने कहा, नहीं पिताजी, बैंक में लोन अप्लाई की है, लोन मिलने पर मैं कोई छोटा मोटा ही बिजनेस करूँगा। और कहकर वह चल दिया। लेकिन रमेश की टेंशन बढ़ने लगी। कुछ दिनों बाद हर्ष ने noodles, black noodles, chicken noodles की ठेला निकाली। जब उसके पिताजी ने देखा कि उसका बेटा हर्ष ठेला निकाले हुए है। तो वहीं वह गश्त खाकर गिर पड़े और अपने आप को किसी तरह से संभाला और कहा, ये क्या किया तूने बेटा? मेरे दोस्त देखेंगे, सभी लोग दोस्त देखेंगे तो क्या कहेंगे? तो हर्ष ने कहा, पिताजी कोई भी काम छोटा नहीं होता है। तो रमेश ने कहा, देखो मेरे हरी दोस्त का बेटा आज फॉरेन में नौकरी कर रहा है। तो हर्ष कहता है, पिताजी दूर के ढोल सुहावन लगते हैं। हर्ष का बिजनेस बहुत दूर तक चलने लगा। उसका noodles, chicken noodles काफ़ी दूर तक मशहूर होने लगे। सभी को तरह तरह के नए नए noodles पसंद आने लगे। दूर दूर से लोग कार में आते, हर्ष का बना हुआ chicken noodles खाते और बहुत पसंद करते। इस तरह से हर्ष का दुकान बहुत चलने लगा, उसे बहुत तरक्की होने लगी। वह उस मुनाफे से दो रेस्टोरेंट खोल लिया। यह देखकर उसके पिताजी बहुत खुश हुए और एक दिन हर्ष से बोले, हर्ष बेटा मुझे माफ़ कर दो, मैंने बचपन से ही तुम्हें गलत समझा। आज मुझे तुम पर गर्व महसूस होता है। तुम ठीक कहते थे, दूर के ढोल सुहावन लगते हैं। आज सुबह मेरी हरी से बात हुई। हरी कह रहा था कि फॉरेन में उसके बेटे को किसी कारण से निकाल दिया गया है। वह कह रहा था कि तुम्हारे बेटे की होटल में जगह है तो रख लो। इस तरह के आए बदलाव से रमेश और उसकी माँ बहुत खुश हुए।